वंदे मातरम। तो दोस्तों SSB tradesman 543 Post का अभी फिजिकल चल रहा है, लेकिन जो स्टूडेंट फिजिकल क्वालिफाई हो गए हैं उनका भाई मैसेज है कि भाई एक बार बता दीजिए कि हमारा एग्जाम कब तक होगा। आप लोगों का जो ये फिजिकल जो अभी चल रहा है 543 Post का, समझ गए दोस्तों, उसका जो आप लोगों का फिजिकल है वह नवंबर तक, समझ लीजिए नवंबर आठ या लगभग तेरह नवंबर तक, ऐसे ही तेरह नवंबर तक का मेरे पास एडमिट कार्ड है, तो दस से तेरह नवंबर तक आप लोगों का फिजिकल खत्म हो जाएगा। और दोस्तों एक चीज हम बता देते हैं कि भाई आप यदि सोच रहे हैं कि भाई फिजिकल दे दिए हैं थोड़ा आराम कर लेते हैं, तो प्लीज प्लीज दोस्तों आराम हराम है, आराम में मत लगिए, समझ गए। बहुत सारी चीजें इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं। यदि आप SSB tradesman के फिजिकल क्वालिफाई हैं या आगे फिजिकल देने वाले हैं तो बस पांच मिनट का समय निकाल के इस वीडियो को जरूर देख लीजिए, समझ गए, सारी चीजें आपको पता लग जाएगी। चलिए दोस्तों इस वीडियो में एग्जाम कब होगा, एग्जाम सिलेबस क्या रहने वाला है, ऑल इंफॉर्मेशन मिलेगा और संपूर्ण जानकारी देंगे कि कट ऑफ क्या जाता है, समझ गए, कट ऑफ इसका क्या जाता है, सारी चीज बताएंगे, बने रहिए वीडियो में। और दोस्तों हम आप लोगों को एक चीज बता दें कि भाई फिजिकल में बहुत कम बच्चे पहुंच रहे हैं। आप जिस सेंटर पे जाते होंगे तो वहां पर एक दिन में हजार बच्चे को बुलाया गया था, हजार स्टूडेंट को, लेकिन स्टूडेंट क्यों नहीं पहुंच रहा है? काफी स्टूडेंट जो एसएससी जीडी में फॉर्म डाले थे वह भी इसमें फॉर्म डाल दिए, समझ गए, क्योंकि भाई पता नहीं होता है कि यार किसमें हमारा सिलेक्शन हो जाए, तो जो भी भर्ती आते हैं तो स्टूडेंट एसएससी जीडी में जो डाले थे वह इसमें भी डाल दिए थे। अब क्या हुआ कि एसएससी जीडी में तो भाई पचास हजार स्टूडेंट चले गए, तो इस भर्ती में पचास हजार स्टूडेंट तो कम हो गए, इसीलिए एक हजार बच्चे को जहां पर बुलाया जाता है तो पहुंचता कितना है, तीन सौ, चार सौ, पांच सौ। पांच सौ तो भाई आज तक किसी सेंटर पे नहीं पहुंचा होगा, पहुंचा होगा किसी किसी ऐसे फिजिकल सेंटर पे पांच सौ, लेकिन पांच सौ स्टूडेंट नहीं पहुंच पा रहा है, समझ गए। तो लगभग समझ लीजिए एक से डेढ़ महीना कुल मिलाकर फिजिकल चलने वाला है, समझ गए। तो चलिए चल जानते हैं सारी चीजें। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग जान लेंगे एग्जाम सिलेबस के बारे में। और दोस्तों आप लोगों को कहीं पर बैच नहीं खरीदना है, समझ गए, अपना पैसा कहीं पर वेस्ट नहीं करना है। हम आपको बताते हैं कि आपको तैयारी कैसे करना है, समझ गए। आप ऑनलाइन क्लास लीजिए, समझ गए, लेकिन आप बैच कहीं पर मत खरीदिए, समझ गए। मुझे किसी से कोई नहीं है कि मैं किसी को रोकूं बैच खरीदने से, लेकिन आप खुद मेहनत करके तैयारी कर सकते हैं। बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो अफोर्डेबल नहीं है बैच का, तो भाई आप खुद मेहनत करके तैयारी कर सकते हैं, लेकिन आपको एक काम करना पड़ेगा कि हमको सिलेक्शन कैसे लेना है, किस प्रकार से हमको तैयारी करना है। अब देखिए ये रहा आपका exam syllabus. GK general awareness से 25 क्वेश्चन आएंगे और 5 आपके करेंट अफेयर्स आएंगे, 5 करेंट अफेयर्स आएंगे। Hindi से 25 क्वेश्चन आएंगे, Hindi से 25 क्वेश्चन आएंगे। यदि आप अभी से तैयारी कर लीजिएगा ना तो Hindi में मैं गारंटी देता हूं कि आप 25 में से 25 ले आइएगा। Hindi इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाता है, विलोम हो गया, पर्यायवाची हो गया, विप्रा इसके बाद विपरार्थक शब्द हो गया, रिक्त स्थान की पूर्ति हो गया, संधि विच्छेद हो गया, मुहावरा हो गया, अनेक शब्द का एक शब्द हो गया। इसी प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं SSB tradesman में, समझ गए। इसके बाद रीजनिंग में 25 क्वेश्चन आएगा, मैथ में आपका 25 क्वेश्चन आएगा, कुल 100 नंबर का आपका एग्जाम होगा, समझ गए दोस्तों। 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा और 2 घंटा आपका एग्जाम होगा, 2 घंटा आपका एग्जाम होगा। आप देखिए एग्जाम जो है वह ऑनलाइन होगा, एग्जाम जो है दोस्तों वह सीबीटी होगा, सीबीटी ऑनलाइन होगा। एग्जाम देने के लिए आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, एग्जाम आपके नियरेस्ट जो डिस्ट्रिक्ट है या शहर है उसी में होगा जहां पर अभी आपका ऑनलाइन एग्जाम चल रहा होगा। अब देखिए निगेटिव मार्क की बात करें तो दोस्तों इस भर्ती में निगेटिव मार्क नहीं है, समझ गए, इस भर्ती में निगेटिव मार्क नहीं है। नॉर्मलाइज्ड की बात करें इसमें आपका नॉर्मलाइज्ड नहीं होगा, समझ गए। कट ऑफ की बात करें दोस्तों तो कट ऑफ बहुत कम जाता है, कट ऑफ इसका बहुत कम जाता है, कोई हाई स्कोर नहीं जाता है। देख लीजिए दोस्तों 1522 Post में सीट खाली रह गया है, समझ गए। 1522 Post का जो अभी फिजिकल हुआ, फिजिकल हुआ है, एग्जाम हुआ है, ट्रेड टेस्ट हुआ है और मेडिकल हुआ है, सीट खाली रह गया है। 700 से 800 स्टूडेंट को सेलेक्ट किया गया है, बाकी आधा का आधा सीट खाली रह गया है, समझ गए। काफी स्टूडेंट मेडिकल में रिजेक्ट हुए, ट्रेड टेस्ट में रिजेक्ट हुए, फिजिकल में रिजेक्ट हुए, एग्जाम में रिजेक्ट हुए। स्टूडेंट बचा ही नहीं, क्योंकि स्टूडेंट तैयारी ही नहीं कर रहा था, उनको पता नहीं था कि यार 2021 का फॉर्म है, अभी तक 23 हो गया, एग्जाम कब होगा। अचानक एग्जाम डेट आया, एग्जाम के बाद रिजल्ट आया, रिजल्ट आने के बाद किसी को लग नहीं रहा था कि 2023 में ही ट्रेड टेस्ट होगा, 2023 में ही ट्रेड टेस्ट हो गया। तो इसीलिए आप लोग समय न खराब करें, आप लोगों से बस यही निवेदन है, समझ गए दोस्तों। यदि आप लोग हमें सब्सक्राइब किए हो तो हमारा मोटो है कि आप लोगों तक सही जानकारी पहुंचाना, आपको सिलेक्शन की ओर ले जाना।
तो आप लोग प्लीज मेरे भाइयों, यदि आप फिजिकल पास हैं तो प्लीज तैयारी में लग जाइए। अब तैयारी कैसे करना है तो देखिए दोस्तों, अभी हम आपको बता देते हैं, ऑनलाइन क्लास आप कहीं से भी ले लीजिए, यूट्यूब हम भी आप लोगों को क्लास कराने वाले हैं, समझ गए। तो एक जो आप लोगों का नवंबर है, एक नवंबर से हम SSB Tradesman का क्लास शुरू कर रहे हैं इसी चैनल पे। देख लीजिए, अभी आप बुक लीजिए, मार्केट में जो भी बुक मिलता है SSB Tradesman का, आप बुक ले लीजिए और अभी से प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन पेपर है उसकी तैयारी आप शुरू कर दीजिए। और देख लीजिए जितने भी ये एनसीईआरटी, समझ गए दोस्तों, ये एनसीईआरटी का बुक प्रैक्टिस सेट हो या कोई अलग बुक हो, एनसीईआरटी का आप जाकर मार्केट से ले आइए और उस बुक को आप प्रैक्टिस सेट मिलता है जिसमें जीके रहता है, जीएस रहता है, इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर जीके जीएस मिल जाएगा उसी बुक में, समझ गए। जीके जीएस की आप तैयारी करना शुरू कर दीजिए एनसीईआरटी से। जो स्टूडेंट अभी से एनसीईआरटी की बुक से तैयारी करना शुरू कर देगा, सौ प्रतिशत मैं बोलता हूं उसका सिलेक्शन होगा। बाकी आप लोगों को मैथ और रीजनिंग और जीके और जीएस और Hindi की क्लास हम आप लोगों के लिए एक नवंबर से लेकर आ रहे हैं रात आठ बजे। क्लास सभी फ्री रहने वाला है, क्लास हमारी सभी फ्री रहेगा रात आठ बजे से, समझ गए। तो दोस्तों आप लोगों को निगेटिव मार्क नहीं है, सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा। क्वेश्चन जो है वह टेंथ लेवल का रहेगा। किस लेवल का क्वेश्चन आपका? टेंथ लेवल का रहेगा, समझ गए। टेंथ लेवल का आपका क्वेश्चन रहेगा, क्वेश्चन सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा, निगेटिव मार्क नहीं है, नॉर्मलाइज्ड नहीं होगा, एग्जाम ऑनलाइन होगा। अब चलिए यहां पर देखते हैं कि भाई एग्जाम होगा कब, एग्जाम कब तक होगा, क्या 2023 में होगा या 2024 में। तो दोस्तों आप लोगों का एग्जाम 2023 में ही होगा। अभी SSB मिशन मोड में है, समझ गए, SSB अभी मिशन मोड में है, एग्जाम 2023 में होगा। SSB एचसीएम और हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं असम राइफल्स टेक्निकल एवं ट्रेड्समैन भर्ती परीक्षा 2023 के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की सबसे बेस्ट बुक है, नए सिलेबस और नए पैटर्न पर आधारित। दोस्तों इस बुक में आप लोगों को English लैंग्वेज, संख्यात्मक अभियोग्यता, सामान्य जागरूकता, तर्क शक्ति 100% न्यू सिलेबस पर साथ में इक्कीस सौ बहुविकल्पीय प्रश्न, व्याख्यात्मक हल सहित छह माह का समसामयिक सहित पूर्णतः नवीनतम पाठ्यक्रम पर आधारित बुक है। असम राइफल्स टेक्निकल एवं ट्रेड्समैन भर्ती परीक्षा 2023 के लिए। दोस्तों यदि आप लोग इस बुक को ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे DESCRIPTION में लिंक है, फटाफट जाइए और इस बुक को ऑनलाइन परचेज कर लीजिए। SSB Tradesman का समझ गए? एक दिन में आप लोगों का एग्जाम होगा, तीन शिफ्ट में आपका एग्जाम होगा, तीन शिफ्ट में आपका एग्जाम होगा। और यह एग्जाम नवंबर में समझ लीजिए दिसंबर के लास्ट वीक तक में आपका एग्जाम कंप्लीट रहेगा। समझ गए? नवंबर में एग्जाम होने की कम चांस है, लेकिन भाई दिसंबर में आपका एग्जाम होगा SSB Tradesman का। SSB Tradesman 543 Post का एग्जाम जो है वह आपको दिसंबर 2023 में होने वाला है। मिशन मोड में है, सीट खाली है, 543 Post आपको इधर है और लगभग 500 Post समझ लीजिए हजार प्लस Post की संख्या हो सकती है। तो दोस्तों अनुमान है कि Post की संख्या बढ़ाई जाएगी SSB Tradesman में। तो आप लोग अपनी तैयारी जारी रखिए। 1522 Post में सीट खाली है, हो सकता है इसमें बढ़ाया जाएगा, स्टूडेंट कम है, तैयारी में लगे रहिए। आप लोग आज से तैयारी में लग जाइए, एक भी दिन आपको नहीं छोड़ना है। और प्रैक्टिस सेट एसएससी जीडी का जो प्रैक्टिस सेट है आप मार्केट से खरीद कर ले आइए और एसएससी जीडी का प्रैक्टिस सेट आप लगाना शुरू कर दीजिए। देख लीजिए SSB Tradesman में मैं बोलता हूं कि आपका 75 प्लस 80 प्लस नंबर रहेगा, 75 प्लस 80 प्लस नंबर रहेगा। जिस भी स्टूडेंट का 75 प्लस 80 प्लस स्कोर चला गया, कोई मैकालाल उसको बाहर करने वाला नहीं रहेगा, लेकिन आपको ट्रेड टेस्ट और मेडिकल में पास होना होगा। तो दोस्तों रात आठ बजे एक नवंबर से जरूर आप लोग जुड़िए इस चैनल पर, बिल्कुल क्लास फ्री है। जीके पढ़ाएंगे, Hindi पढ़ाएंगे, रीजनिंग पढ़ाएंगे, मैथ पढ़ाएंगे, सब कुछ आप लोगों को तैयारी करवा देंगे ए टू जेड। विश्वास रखिए। और एग्जाम 2023 नवंबर में, दिसंबर में आपका एग्जाम होने वाला है, या तो फर्स्ट वीक या लास्ट वीक। तैयारी में लगे रहिए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।